दोस्तों आपके Binance अकाउंट में पांच यूएसडीटी या फिर उससे कम है तो फिर दोस्तों आपको उनको जो है ट्रांसफर यानी कि withdrawal कैसे करना है, क्योंकि अगर आपके जो Binance अकाउंट है उसमें पांच यूएसडीटी है या फिर उससे कम है तो फिर आप ट्रांसफर नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। तो क्या दिक्कत आ रही है, आखिर आप जो है कितने यूएसडीटी यहाँ पर ट्रांसफर कर सकते हो और कैसे कर सकते हो, सारी चीजें मैं आपको पूरा डिटेल में समझाऊंगा, ठीक है। क्योंकि आ, कुछ केसेस में ऐसा हो रहा है कि कुछ में ये ट्रांसफर हो रहे हैं और कुछ में नहीं हो रहे हैं, लेकिन ठीक है। लेकिन एक जो तरीका है, आप अगर सबसे पहले उसको नहीं लगाओगे तो फिर आपका बिल्कुल भी ट्रांसफर नहीं होने वाला है, ठीक है। लेकिन जो मैं तरीका बताऊंगा पहले उसको लगाकर देखो, अगर वो आपका काम कर रहा है, ठीक है, तब तो आप उससे अपना विड्रॉ कर पाओगे। अगर वो तरीका आपके अकाउंट पर वर्क नहीं कर, कर रहा है, ठीक है, तो फिर आपका जो फाइव यूएसडीटी है वो आपका ट्रांसफर नहीं होगा। फिर उसके लिए आपको क्या करना है वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अभी इसी वीडियो में बताऊंगा कि आपको क्या करना है, किस तरीके से फिर करना है, ठीक है। तो चलो हम पूरा समझा देते हैं आपको कि कैसे आपको करना है, क्योंकि मेरे में चार पॉइंट आठ जीरो आपको दिख रहा है यूएसडीटी पड़ा है, यानी कि पूरा पांच भी नहीं है, ठीक है। अब हमें करना क्या है, देखिए सबसे पहले हमें करना क्या है, सबसे पहले हम यहाँ पर आएंगे, वॉलेट का जो सेक्शन दिख रहा है इस पर, ठीक है, इस वॉलेट के सेक्शन पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। अब हम इस वॉलेट के सेक्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों हमें यहाँ पर आ, काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, डिपॉजिट, withdrawal, बाई, ट्रांसफर करके, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ पर ऊपर में वहीं कुछ ऑप्शन दिखते हैं, जैसे spot, overview, spot, funding, earn and futures, ठीक है। और स्क्रॉल करोगे मार्जिन, कॉफी ट्रेडर्स, बहुत सारी चीजें आपको दिख जाएंगी, ठीक है। लेकिन हमें करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आपको ये कंफर्म करना है कि जो आपका यूएसडीटी है वो कहां पर है, ठीक है। सबसे पहले आपको ये कंफर्म कर लेना कि आपका स्पॉट वॉलेट में है या फंडिंग वॉलेट में है, ठीक है। आपको सबसे पहले स्पॉट वॉलेट पर आना है, तो यहाँ पर अगर आपको आपका यूएसडीटी दिख रहा है स्पॉट वॉलेट में तो फिर आपका ये स्पॉट वॉलेट में है, ठीक है। और अगर आपका यहाँ शो नहीं हो रहा है तो आपको फंडिंग पर क्लिक करना है, आपका यहाँ शो होगा, ठीक है। आपको सबसे पहले ये कंफर्म करना है कि आपका किस वॉलेट में जो है यूएसडीटी है। अगर आपका फंडिंग में है तो फिर आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो फिर हम आपको बताते हैं क्या करना है। देखिए हमारा स्पॉट में है तो हमें क्या करना है, यानी कि जिन लोगों का स्पॉट में है उनको क्या करना है। सबसे पहले स्पॉट पर आना है। स्पॉट पर आने के बाद यहाँ पर आपको एक ट्रांसफर का ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है। इस ट्रांसफर के ऑप्शन पर हम जैसे ही आएंगे दोस्तों हमें यहाँ पर ऊपर में हमारा ये सिलेक्ट हो जाएगा कि स्पॉट स्पॉट वॉलेट से हम जो है पैसा अपने फंडिंग वॉलेट में डाल रहे हैं, ठीक है। अब कितना डाल रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों हम इस तरीके से यहाँ से डालेंगे, जैसे हम पर डाल देंगे चार पॉइंट सात नौ, ठीक है। जैसे हमारा जितना भी होगा, ठीक है, उतना हम यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है। या इस तरीके से आप जो है मतलब चेंज भी कर सकते हो, जो अगर आपका कुछ आ, मतलब पलट गया है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, मैंने आपको बताया, यहाँ से आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको सारी चीजें डिटेल में समझ आएंगी। जैसे हम यहाँ पर लिख देते हैं जीरो पॉइंट पांच आठ, ठीक है, इतना हमारा जो है ये पड़ा हुआ है यहाँ पर इसमें, ठीक है, स्पॉट वॉलेट में। हम यहाँ से कंफर्म करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखो ट्रांसफर सक्सेसफुल लिखकर आ गया है, ठीक है, ट्रांसफर सक्सेसफुल लिखकर आ गया। अब हम यहाँ पर दोस्तों हमें करना क्या है, देखिए हम फंडिंग पर आएंगे तो हमारा दिखेगा थोड़ा बहुत बैलेंस यहाँ पर हमें जो है दिखेगा। ये देखो यहाँ पर थोड़ा दिख रहा है, अभी यहाँ पर जीरो दिख रहा था, अभी मैंने सिर्फ आधा डॉलर ट्रांसफर किया है, ठीक है, क्योंकि हम आपको सिर्फ समझा रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि आपको कैसे करना है, ठीक है। इतना हो जाएगा।
अब इतना करने के बाद अब दोस्तों हमें करना क्या है, हमें सबसे पहले यहाँ पर आना है। दोस्तों ये जो ऊपर में Binance का लोगो दिखता है, हमें इस Binance के लोगो पर क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर ऑप्शन दिखेगा पे करने का, ठीक है, पे करने का ऑप्शन दिखेगा तो हम यहाँ पर पे पर क्लिक करेंगे, ठीक है। पे पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर surprise for you claim now क्या है इसको हम देख लेते हैं भाई, क्लेम कर देते हैं भाई क्या मिल गया है मुझे, ठीक है। तो इसको आप भी अगर आपको आए तो आप भी इसको जो है कर सकते हो, ठीक है। Send red pocket with win more, okay, ठीक है। तो यहाँ से मतलब कुछ कोई अकाउंट वगैरह अभी क्रिएट करना होगा, इसको हम बाद में देखेंगे, पहले आपको समझा देते हैं। पे पर क्लिक करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पर क्लिक करेंगे सेंड कैश पर, ठीक है। सेंड कैश पर क्लिक करेंगे तो सेंड कैश पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर में जो है आईएनआर दिखेगा, ठीक है। ये आपको आईएनआर यानी कि इंडियन रुपीस और ये आपको यूएसडीटी दिख रहा है, ठीक है, यानी कि आपका इतना जो है यहाँ पर यूएसडीटी। अब आपको जितना भी यहाँ से ट्रांसफर करना है, आपको यहाँ से जैसे मैं भर देता हूँ चवालीस या कुछ भी जो भी, ठीक है, तो यहाँ से मैं भर दूंगा। भरने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा यूपीआई और P2P का, ठीक है। यूपीआई यहाँ पर दिख जाएगा, आईएमपीएस दिख जाएगा, बैंक इंडिया दिख जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है कि दोस्तों जैसे यहाँ पर ये हो रहा है तो इस कुछ केसेस में आपको यहाँ पर दिखेगा कि जैसे मैं यहाँ पर भर दूंगा, ठीक है, जीरो पॉइंट पांच सात, ठीक है, तो इतना मैंने भर दिया, तो यहाँ पर कुछ केसेस में आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है कुछ इस तरीके से, ठीक है, कि यहाँ पर जो अमाउंट है ये कम है, ठीक है। तो इसका क्या सॉल्यूशन है वो हम यहाँ पर जो है लिख देंगे, ठीक है। तो वो भी हम ये इस तरीके से देखो लिखा आ रहा है, आ गया यहाँ पर देखो, there is no matching order for the request, ठीक है, यानी ये बोल रहा है कि आपका जो ऑर्डर है वो कम है, आप बड़ा अमाउंट लगाओ तभी ऑर्डर आपका फाइनल होगा, ठीक है। अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो मैंने ये वाली वीडियो बना रखी है, आप इसको जाकर देख सकते हो, ठीक है। तो इसको देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपको जो है अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपको इस ऑप्शन को छोड़ देना, आपको P2P पर आना है और यहाँ से आपको ऑप्शन मिल जाएंगे बाई एंड सेल का, ठीक है, एक बाई का एक सेल का। तो आपको यहाँ सिंपल सा क्या करना है, आपको सेल पर क्लिक करना है, ठीक है। सेल पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज आपको बता दूं कि यहाँ पर डिटेल में आपको सबसे पहले देखना है कि ये जो पेमेंट है वो किस चीज में दे रहे हैं, पेटीएम, यूपीआई, फोन पे तीनों में मिल रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ क्या कर सकते हैं, यहाँ से जैसे हम सेल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम सेल कर सकते हैं, ठीक है। सेल कर देंगे, यहाँ से हमारा यूपीआई जो है, ये हमारा यूपीआई देखो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी भर रखा है, ठीक है। आप यहाँ क्लिक करके अपना जो है यहाँ से ऐड यूपीआई पर क्लिक करके अपना यूपीआई जो है ऐड कर सकते हो, जिससे आपका पैसा डायरेक्ट बैंक में चला जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना अमाउंट भरना है, ठीक है, आपको अमाउंट भरना है जितना आपको ट्रांसफर करना है, ठीक है, आपको जो है अमाउंट भर देना। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपके अकाउंट में जैसे ही होगा तो यहाँ से प्लेस ऑर्डर करोगे, आपका पैसा ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आपका पैसा ट्रांसफर नहीं हो रहा है तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर दिक्कत क्या आ रही है। देखो पहले अभी से कुछ दिन पहले Binance का एक रूल था कि यहाँ पर आप तीन यूएसडीटी से ज्यादा अगर आपका पैसा होता था तो आप उसको ट्रांसफर कर लेते थे, लेकिन अभी कुछ दिन पहले शायद Binance का एक ये अपडेट आया था कि यहाँ पर अब आप जो है लगभग हंड्रेड जब तक आपका जो है यहाँ पर यूएसडीटी यानी कि सौ डॉलर नहीं होगा तब तक आप यहाँ से ट्रांसफर नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब अगर आपका सौ डॉलर नहीं है और आप ट्रांसफर नहीं कर पा रहे हो तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल सा यहाँ पर ट्रेड्स पर आ जाना है, ठीक है, और यहाँ से आपको जो है ट्रेड करके अपने पैसे को बढ़ा लेना है, ठीक है। आप ट्रेडिंग करोगे, ट्रेडिंग से आपका पैसा बढ़ेगा, ठीक है, ट्रेडिंग से पैसा बढ़ेगा, जैसे ही आपका सौ यूएसडीटी यूएसडीटी हो जाएगा आप वहां से अपना विड्रॉ कर पाओगे, ठीक है। अगर आपका विड्रॉ हो रहा है तब तो मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए कैसे करना है। अगर आपका अब भी नहीं हो रहा है तो फिर आपको जो है यहाँ पर अपना ट्रेड करके पैसे को जो है सो बढ़ाना पड़ेगा, तभी आपका पैसा जो है यहाँ से विड्रॉ किया जाएगा, ठीक है। तो ये अपडेट है जो Binance की है, और बहुत सारे लोग ऐसा भी कमेंट करेंगे भैया तो मैं खुद नहीं बताता तो क्यों बताया, तो भाई जो अपडेट Binance देता है हम वो चीज आपको दे पाते हैं, ठीक है। कोई हम अपने घर से तो देंगे नहीं ना, हम अपने आप से कुछ बना के आपको बता देंगे। तो जो डिटेल मेरे पास आती है मैं वही डिटेल आप तक पहुंचा पाता हूँ, ठीक है। तो बाकी बस यही कहूंगा कि अगर आपका पैसा ट्रांसफर हो रहा है तो दो तरीके हैं जो कि मैंने बताया आपको, वहां से आप कर सकते हो, ठीक है। और नहीं, अगर आपका इसमें नहीं हो रहा है तो फिर आपको अपने Binance पर हंड्रेड डॉलर मिनिमम कंप्लीट करने पड़ेंगे, तभी आपका पैसा ट्रांसफर किया जाएगा, ठीक है। अगर आप हंड्रेड डॉलर नहीं करते हो तो फिर आपका पैसा ट्रांसफर नहीं होगा, तब तक वो आपका Binance के अकाउंट में पड़ा रहेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि कहीं चला जाएगा, जाएगा कहीं नहीं, लेकिन वो आपका Binance के अकाउंट में पड़ा रहेगा, ठीक है। तो ये है सारी अपडेट है। और जो मैंने आपको वो प्रॉब्लम बताई this order is not match, अगर वो वाली आ रही है तो उसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप वहां से जाकर देख लेना, ठीक है। तो बस यही कहूंगा कि I hope, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक करना यार, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है आपके लिए वीडियो बनाने में। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना, जिससे आने वाली नई यूजफुल और नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंचे। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर, तब तक ख्याल रखिए। वंदे मातरम, जय हिंद।